Hello friends, welcome to my Study Fit channel. दोस्तों, पिछले वर्षों में यानी प्रीवियस ईयर में जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं आपके TGT, PGT, KVS, NVS, NLT, Rajasthan TGT and Jharkhand TGT, इन सब में प्रीवियस ईयर में जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं जिस जिस टॉपिक से, उन टॉपिक वाइज क्वेश्चंस को मैं आपके समक्ष रख रही हूँ। दोस्तों, जो आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट है, जो आपके रिवीजन के लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा। आप वीडियो को शुरू से लास्ट तक प्रत्येक क्वेश्चन पर ध्यान देते हुए चलते रहिएगा और प्रत्येक क्वेश्चन का मैं सही आंसर के साथ उसका एक्सप्लेन भी कर रही हूँ, जिसे आपको अच्छे से समझ में आ जाए। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सीरीज, सीरीज नंबर 9। पहला क्वेश्चन है दोस्तों कि वेंट्रिकल से प्रति मिनट निष्कासित रक्त की मात्रा कहलाती है। वेंट्रिकल से प्रति मिनट निष्कासित रक्त की मात्रा कहलाती है, क्या कहलाती है प्रति मिनट? इसका सही आंसर होगा कार्डियक आउटपुट। दोस्तों कार्डियक आउटपुट होता क्या है कि एक मिनट में प्रत्येक एक मिनट में बाएं निलय द्वारा पंप किए गए रक्त की कुल मात्रा कार्डियक आउटपुट कहलाती है। दोस्तों जो बायां निलय होती है वो रक्त पंप करती है, जिस जो एरोटा के रास्ते समस्त शरीर को भेजा जाता है। तो एक मिनट में जितना पंप करता है उसके कुल मात्रा को कार्डियक आउटपुट कहा जाता है। कार्डियक आउटपुट ज्ञात कैसे किया जाता है दोस्तों? कार्डियक आउटपुट ज्ञात करने का सूत्र होता है स्ट्रोक वॉल्यूम गुणे हार्ट रेट यानी हृदय गति। स्ट्रोक वॉल्यूम का होता है दोस्तों कि एक धड़कन में हृदय द्वारा फेंके गए रक्त की मात्रा को स्ट्रोक वॉल्यूम कहते हैं। एक धड़कन में हृदय द्वारा, हृदय द्वारा फेंके गए रक्त की मात्रा को स्ट्रोक वॉल्यूम कहते हैं। एंड वही कार्डियक आउटपुट किसे कहते हैं? एक मिनट में फेंके गए रक्त की मात्रा को।
और स्ट्रोक वॉल्यूम एक धड़कन में फेंके गए रक्त की मात्रा को। स्ट्रोक वॉल्यूम कितना होता है दोस्तों? जितना हमारा हार्ट रेट होता है उतने के बराबर ही हमारा स्ट्रोक वॉल्यूम होता है। हार्ट रेट जैसा कि आप सब जानते हैं कि बहत्तर प्रति मिनट होता है एंड जो स्ट्रोक वॉल्यूम होता है लगभग सत्तर के लगभग होता है। तो दोस्तों यहाँ पे कार्डियक आउटपुट ज्ञात करने का सूत्र क्या है? स्ट्रोक वॉल्यूम गुणे हार्ट रेट। तो स्ट्रोक वॉल्यूम आपका सत्तर हो जाएगा और हार्ट रेट आपका बहत्तर हो जाएगा, दोनों का गुणा करेंगे तो आएगा पाँच दशमलव जीरो चार। यानी कार्डियक आउटपुट कितना होता है, हृदय एक मिनट में कितना रक्त को पंप करता है, तो पाँच दशमलव जीरो चार लीटर हृदय एक मिनट में रक्त को पंप करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि कार्डियक आउटपुट वेंट्रिकल द्वारा रक्त की मात्रा बाहर निकालना है क्या है? एक बार में कि एक मिनट में कि एक संकुचन में कि एक सेकंड में? जैसा कि मैंने अभी बता दी हूँ, इसका सही आंसर है एक मिनट में। एक मिनट में जितना रक्त पंप किया जाता है हृदय द्वारा उसके कुल मात्रा को कार्डियक आउटपुट बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, हृदय के निर्गत यानी आउटपुट का सामान्य मान क्या होता है? यहाँ इसके कहने का मतलब है कि हृदय के निर्गत यानी कि कार्डियक आउटपुट का सामान्य मान क्या है। तो अभी मैं बताई थी कि कार्डियक आउटपुट ज्ञात करने का सूत्र स्ट्रोक वॉल्यूम गुणे हार्ट रेट है और कुल कार्डियक आउटपुट कितना होता है प्रति मिनट फेंके गए रक्त की मात्रा पाँच दशमलव जीरो चार। Option number A correct answer है, पाँच दशमलव जीरो चार लीटर प्रति मिनट। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि निलय से आने वाले प्रति यूनिट रक्त की मात्रा को कहते हैं। दोस्तों उसी पोस्ट क्वेश्चन को बार बार घुमा घुमा के पूछ रहा है। मैं सभी क्वेश्चंस को इसलिए रखी हूँ कि आपको समझ में आ जाए कि एक क्वेश्चन को किस प्रकार से कितने बार पूछा जा सकता है। तो यहाँ पे भी वही क्वेश्चन है, आपको ध्यानपूर्वक आंसर देना होगा कि निलय से आने वाले प्रति यूनिट रक्त की मात्रा को कहते हैं। यहाँ पे सही आंसर होगा हृदय आउटपुट यानी कार्डियक आउटपुट। एक मिनट में फेंके गए रक्त की मात्रा दोस्तों पूछेगा तो आपका कार्डियक आउटपुट होगा और एक धड़कन में पूछेगा तो स्ट्रोक वॉल्यूम होगा, इसको ध्यान में रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आपको यहाँ पे भरना है, खाली जगह दिया हुआ है, इसके स्थान पे क्या होगा ये बताना है कि स्ट्रोक आयतन तथा हृदय गति का उत्पाद है। दोस्तों जैसा कि मैं अभी तुरंत बताई हूँ कि स्ट्रोक वॉल्यूम गुणे हार्ट रेट बराबर क्या होता है, कार्डियक आउटपुट। तो इसका सही आंसर होगा कार्डियक आउटपुट। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है कि व्यायाम के दौरान जब हृदय गति 160 बीट प्रति मिनट हो और स्ट्रोक वॉल्यूम 100 एमएल प्रति बीट हो तो हृदय संबंधी आउटपुट कितना होगा? तो जैसा कि मैंने बताया है दोस्तों कि कार्डियक आउटपुट ज्ञात करने का सूत्र होता है स्ट्रोक वॉल्यूम गुणे हार्ट रेट यानी हृदय गति। यहाँ पे क्या दिया है, हृदय गति 160 दिया है, स्ट्रोक वॉल्यूम 100 दिया है, दोनों का गुणा कर देंगे, आएगा कितना, 16 लीटर प्रति मिनट। यहाँ पे आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी 16 लीटर प्रति मिनट। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक धड़कन में हृदय द्वारा फेंके जाने वाले रक्त की मात्रा को कहते हैं। दोस्तों अभी मैं तुरंत बताई हूँ कि एक धड़कन में हृदय द्वारा फेंके जाने वाले रक्त की मात्रा को क्या कहते हैं, stroke volume. Option number B correct answer. यहीं पे पूछता कि एक मिनट में हृदय के द्वारा फेंके गए रक्त की मात्रा, तो कार्डियक आउटपुट हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि किस रक्त वर्ग के व्यक्ति को सर्वदाता कहते हैं। जैसा कि आप सबको पता होगा रक्त वर्ग ओ को सर्वदाता कहते हैं, यानी कि यूनिवर्सल डोनर। एंड एबी को क्या कहते हैं दोस्तों, यूनिवर्सल रेसिपिएंट कहते हैं, यानी कि सर्वग्राही। यानी रक्त वर्ग एबी सभी वर्ग के रक्त को ग्रहण कर सकता है एंड ओ सभी रक्त वर्ग को दे सकता है। उस वो सर्वदाता, एबी सर्वग्राही होता है। इसके अलावा जो होता है ए रक्त वर्ग ए, ए को ही दे सकता है, बी बी को ही दे सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि ग्रुप ए रक्त वाले व्यक्ति को किस ग्रुप का रक्त दिया जा सकता है? Option number B is the correct answer, जिसका रक्त वर्ग ए रक्त वाला ग्रुप वाला व्यक्ति ए और ओ को दे सकता है।
क्योंकि दोस्तों रुधिर वर्ग ए वाले व्यक्ति में एंटीजन ए है और एंटीबॉडीज बी है, इसलिए इसे सिर्फ रुधिर वर्ग ए तथा ओ का रुधिर दिया जा सकता है। जो एंटीबॉडीज होता है, जैसे कि रक्त वर्ग ए में एंटीजन ए है तो रक्त वर्ग का निर्धारण एंटीजन के आधार पर किया जाता है। जो एंटीजन होता है उसी को दिया जा सकता है। तो रक्त वर्ग ए में एंटीजन ए है तो ए को दिया जा सकता है, एंटीबॉडीज बी है तो बी नहीं दिया जा सकता, क्योंकि दोनों में समूहन हो जाएगा जिससे व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, रक्त क्या है? जैसा कि सबको पता है रक्त एक संयोजी ऊतक है, द्रव संयोजी ऊतक है, तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, द्रव ऊतक। रक्त दोस्तों संयोजी ऊतक से बना होता है, यह हमारे शरीर में पाँच से छह लीटर पाया जाता है। और दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक वयस्क में रक्त की औसत मात्रा क्या होती है? इसमें चारों ऑप्शन में से सबसे सही आंसर होगा पाँच लीटर के लगभग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इरिथ्रोसाइट, ल्यूकोसाइट एवं थ्रोम्बोसाइट पाए जाते हैं, किसमें पाए जाते हैं? जैसा कि आप सबको पता होगा कि ये रक्त के भाग हैं, तो यह रक्त में पाया जाता है। Option number B is the correct answer. दोस्तों इरिथ्रोसाइट आरबीसी का वैज्ञानिक नाम है, ल्यूकोसाइट डब्ल्यूबीसी का वैज्ञानिक नाम है एंड थ्रोम्बोसाइट प्लेटलेट्स का वैज्ञानिक नाम है। यह रुधिर कणिकाओं का भाग है। जैसा कि रक्त दो वर्ग में दो प्रकार के होते हैं, प्लाज्मा, रक्त प्लाज्मा एवं रक्त कणिकाएं। रक्त प्लाज्मा हमारे शरीर में पचपन परसेंट पाया जाता है एंड रक्त कणिकाएं पैंतालीस परसेंट पाया जाता है। एंड रक्त कणिकाएं तीन प्रकार की होती हैं, W R B C, W B C and platelets. R B C का वैज्ञानिक नाम एरिथ्रोसाइट, डब्ल्यू बी सी का ल्यूकोसाइट एंड प्लेटलेट्स का थ्रोम्बोसाइट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, थ्रोम्बोसाइट कहा जाता है किसको कहा जाता है? तो सही ऑप्शन है प्लेटलेट्स को कहा जाता है। थ्रोम्बोसाइट किसके काम में आता है? रक्त को जमाने में काम आता है, रक्त को थक्का बनाने में। जब कट जाते हैं तो कटने के बाद जो रक्त बाहर निकलता है उसको थक्का बनाने का काम आपका प्लेटलेट्स करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्वेत रक्त कणिका का दूसरा नाम क्या है? जैसा कि मैंने अभी तुरंत बताई हूँ, इसका सही आंसर होगा ल्यूकोसाइट। ल्यूकोसाइट क्या होता है? यह रोग प्रतिरोधक क्षमता यानी जीवाणुओं को मारने का काम करता है।
तो डब्ल्यू नेक्स्ट क्वेश्चन है डब्ल्यूबीसी का मुख्य कार्य क्या है दोस्तों? यह क्या काम करता है? संक्रमण के खिलाफ लड़ना। Option number B is the correct answer. संक्रमण के खिलाफ लड़ना यानी बैक्टीरिया को मारने का काम करता है, रोग रोग प्रतिरोधक क्षमता को बनाए रखता है डब्ल्यूबीसी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि श्वेत रुधिर कणिकाओं में सबसे बड़ी कणिका कौन है? तो option number B correct answer monocytes. Monocytes क्या है दोस्तों? श्वेत रुधिर कणिकाओं में सबसे बड़ी कणिका होती है मोनोसाइट्स। मोनोसाइट्स क्या होता है? यह बैक्टीरिया को खाने का काम करता है, बैक्टीरिया को खा लेता है। एंड दोस्तों यहाँ पे सबसे बड़ी डब्ल्यूबीसी कणिका पूछा है तो मोनोसाइट होगा, सबसे छोटी पूछता है तो लिम्फोसाइट होता है। लिम्फोसाइट में टी लिम्फोसाइट जो होता है वो बैक्टीरिया को मारने का काम करता है एंड मोनोसाइट क्या करता है? बैक्टीरिया को खाने का काम करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, लाल रक्त कणों का जीवन काल होता है। लाल रक्त कणों का जीवन काल कितना होता है? जैसा कि 120 दिन, option number A correct answer. दोस्तों लाल रक्त कणिका जो होता है इसको वैज्ञानिक नाम एरिथ्रोसाइट कहते हैं, जो कि सिर्फ कशेरुकाओं में के रुधिर में होता है। लाल रक्त कणिकाओं का रंग लाल उसके उपस्थित हीमोग्लोबिन के कारण होता है, जो प्रोटीन के ऑक्सीजन से संयुक्त होने के कारण होता है। यह हीमोग्लोबिन हमारे शरीर में ऑक्सीजन का परिवहन करती है, समस्त शरीर में ऑक्सीजन को पहुंचाती है हीमोग्लोबिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हीमोग्लोबिन है क्या है? वह प्रोटीन है कि कार्बोहाइड्रेट है कि विटामिन है कि वसा है? दोस्तों हीमोग्लोबिन एक प्रोटीन है। हीमोग्लोबिन का खंड करेंगे तो हीम प्लस ग्लोबिन। हीम से तात्पर्य होता है लोहा, लौह तत्व एंड ग्लोबिन से तात्पर्य प्रोटीन, यानी हीम एक लौह प्रोटीन होता है और इसी के कारण आरबीसी का यानी रक्त का रंग लाल दिखाई देता है। और दोस्तों प्रति 100 ग्राम, प्रति 100 एमएल रक्त में 15 ग्राम हीमोग्लोबिन पाया जाता है। ये आप ध्यान में रखिएगा। इसका प्रमुख कार्य होता है ऑक्सीजन का परिवहन करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हीमोग्लोबिन का मुख्य कार्य क्या है? हीमोग्लोबिन का मुख्य कार्य क्या है? तो इसका मुख्य कार्य होता है ऑक्सीजन को ऑक्सीकृत करना एवं ले जाना।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मानव शरीर में लाल रक्त कण की मात्रा शरीर के रुधिराणु का कितना होता है? दोस्तों, शरीर के रुधिराणु का लाल रक्त की संख्या कितनी होती है? रुधिराणु में कौन कौन पाया जाता है? आरबीसी, डब्ल्यूबीसी एंड प्लेटलेट्स। तो उसमें रक्त कण की मात्रा कितनी होती है शरीर के रुधिराणु का? तो अट्ठासी परसेंट ओनली आरबीसी पाया जाता है। दोस्तों, कुल रुधिर का लगभग पचपन परसेंट भाग प्लाज्मा और पैंतालीस परसेंट भाग रुधिराणुओं का होता है। उन रुधिराणुओं में भी अट्ठासी परसेंट भाग आरबीसी का ही होता है। रुधिराणुओं का कुल रुधिर का चालीस परसेंट भाग अर्थात रुधिराणु का लगभग अट्ठासी परसेंट भाग होता है आपका आरबीसी का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामान्य स्थिति में हृदय से आने वाले रक्त का कितना प्रतिशत यकृत को प्राप्त होता है? सामान्य स्थिति में हृदय से आने वाले रक्त का कितना परसेंट भाग यकृत को प्राप्त होता है? तो इसका आंसर है चौबीस परसेंट भाग रक्त को, रक्त का यकृत को प्राप्त होता है। दोस्तों, सामान्यतः प्रति मिनट हृदय द्वारा पंप किए गए रुधिर को कार्डियक आउटपुट कहते हैं। इस रुधिर का लगभग दस परसेंट अंश स्वयं हृदय पेशियों में जाता है, फिर पंद्रह परसेंट मस्तिष्क को जाता है, फिर पच्चीस परसेंट यकृत को जाता है, बीस परसेंट वृक्कों को एंड तीस परसेंट अन्य अंगों को जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्त के प्लाज्मा में जल होता है। रक्त के प्लाज्मा में कितना जल होता है दोस्तों? नब्बे परसेंट जल होता है एंड नौ परसेंट प्रोटीन होता है, एक परसेंट में अन्य दशमलव एक परसेंट में अन्य पदार्थ होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि प्लाज्मा में कितने प्रतिशत पानी होता है? ये तो मैं बता चुकी हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य के सामान्य रुधिर यानी रक्त का अधिकांश भाग होता है कौन सा होता है? सबसे ज्यादा भाग रुधिर में कौन होता है? तो प्लाज्मा होता है। पचपन परसेंट प्लाज्मा एंड पैंतालीस परसेंट रक्त कणिका होता है। तो रक्त में सबसे सामान्य रुधिर में सबसे ज्यादा मात्रा किसकी होती है? तो प्लाज्मा की होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि खून का तरल भाग होता है। खून का तरल भाग क्या होता है दोस्तों? प्लाज्मा होता है। जैसे कि आप रक्त को देखते होंगे तो उसमें रक्त के बाहर आते ही उसमें वाइट वाइट कलर का एकदम पानी जैसा तरल पदार्थ होता है, वही प्लाज्मा होता है। वो अलग खून से अलग हो जाता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अधिक ऊंचाई पर जाने के बाद प्रथम कुछ दिनों के दौरान किस भौतिक यानी रासायनिक, भौतिक यानी शारीरिक परिवर्तन के अनुभव करने की संभावना होती है। यानी कि अधिक ऊंचाई पर आप चले गए, उसके बाद कुछ दिनों के दौरान किस शारीरिक परिवर्तन के अनुभव आपको देखने के मिलेंगी कुछ दिनों के बाद। तो क्या होता है, बढ़ा हुआ रक्तचाप। वहां पे अधिक ऊंचाई पे क्या पाएंगे कुछ दिनों के बाद, बढ़ा हुआ रक्तचाप, आपका ब्लड प्रेशर बढ़ जाएगा। क्यों बढ़ेगा दोस्तों? क्योंकि अधिक ऊंचाई पर जाने पर वहां ऑक्सीजन की कमी हो जाती है, वातावरण में ऑक्सीजन की बहुत कमी होती है, जिससे शरीर में ऑक्सीजन की पूर्ति हेतु हृदय गति बढ़ जाती है, इसलिए वहां बढ़ा हुआ रक्तचाप आपको मिलेगा। Option number B correct answer है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हृदय गति का रुकना किन रोगियों में आम है? किन रोगियों में हृदय गति का रुकना आम है? तो उच्च रक्त वाले रोगियों में हृदय गति का रुकना आम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मनुष्य के शरीर में रक्त परिसंचरण तंत्र के अंगों में जिस अनुक्रम में प्रवाहित होता है उसके लिए सही विकल्प दिए गए कूटों से चुनिए। तो दोस्तों रक्त परिसंचरण तंत्र में सही अनुक्रम क्या होगा? इसका सही अनुक्रम होगा रक्त पहले हृदय में जाता है, उसके बाद हृदय भेजता है शुद्ध करके महाधमनी को। महाधमनी कई शाखाओं में, कई धमनियों में बट जाती है, फिर वो धमनी में जाता है। उसके बाद ये धमनियां बहुत सारे पतले पतले केशिकाओं में बढ़ जाती हैं, फिर उन केशिकाओं के माध्यम से समस्त शरीर में पहुंच जाता है। तो इसका सही जोड़ा होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी पहले हृदय में अशुद्ध रक्त आता है, हृदय शुद्ध करके महाधमनी एरोटा के रास्ते भेजता है, एरोटा कई शाखाओं में बढ़ जाती है जिसे धमनी कहते हैं, और ये धमनी के बाद केशिका में चला जाता है। तो option number B correct answer होगा। तो कैसे होता है दोस्तों कि शुद्ध रक्त सामान्य प्रवाह में शुद्ध रक्त हृदय के बाएं निलय से महाधमनी से बाहर निकलती है, उसके बाद रक्त छोटी छोटी धमनियों में पहुंचता है और फिर आर्टियोल्स यहाँ पर दो कार्य करता है। प्रथम धमनी रक्त दबाव को बनाए रखता है और द्वितीय कोशिकाओं में रक्त के प्रभाव को बनाए रखता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सूची एक सूची दो की मदों का सही मेल करें और नीचे दिए गए कूटों को कूटों से सही विकल्प चुनें। दोस्तों आपको सूची एक और दो को मिलाना है।
जैसे कि ग्लूकोज, हीमोग्लोबिन, डायफ्राम, हृदय, इसको आप सूची बी से मिलाना है। जैसा कि दोस्तों सबसे पहले आपको जो आता होगा उसको मिलाइए, उसके बाद ऑप्शन अपने आप आपको दिख जाएगा। सबसे पहले आप मिलाएंगे, आप सबको हीमोग्लोबिन तो आता ही होगा। हीमोग्लोबिन का संबंध किससे है? रे, रेड ब्लड सेल से, आरबीसी से। तो इसका क्या हो जाएगा हीमोग्लोबिन का? हीमोग्लोबिन का चौथा हो जाएगा लाल रक्त कणिका, ठीक है। बी का चौथा हो जाएगा। बी का चौथा कहीं दिया हुआ है? कहीं नहीं दिया हुआ है दोस्तों, केवल ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है। आंसर तो आपको पहले ही मिल गया एक को, एक को मिलाने से ही, लेकिन और को हम मिलाते हैं। ग्लूकोज क्या है दोस्तों? ग्लूकोज रुधिर शर्करा को कहते हैं। ग्लूकोज का एक दूसरा नाम रुधिर शर्करा भी होता है। तो ए का थ्री हो गया, बी का फोर हो गया। एंड डायफ्राम क्या है दोस्तों? डायफ्राम जैसा कि आप सबको पता है हमारा फेफड़ा डायफ्राम पर सदा होता है, यह श्वास की पेशी होती है। तो सी का हो गया पहला, एंड हृदय बचा। अब हृदय का बस एक ही ऑप्शन ही बचा है, तो हृदय का हो जाएगा हृदयी, हृदय। तो option number A correct answer हो जाएगा, हृदय मतलब कार्डियक। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि हृदय चारों ओर से घिरा होता है। हृदय किससे चारों ओर से घिरा होता है दोस्तों? पेरिकार्डियम से। जैसा कि मैंने कल बताया है पिछले वाले वीडियो में कि हमारा हृदय चार तीन झिल्लियों से घिरा होता है, तीन परतों से घिरा होता है, पेरिकार्डियम, मायोकार्डियम, इंडोकार्डियम। पेरिकार्डियम में एक सेरस नामक द्रव भरा रहता है। तो ये तीन परत से घिरा होता है, बाहरी परत पेरिकार्डियम, मध्य परत मायोकार्डियम, अंदरूनी परत इंडोकार्डियम। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, और जितने भी क्वेश्चंस बचे हैं नेक्स्ट सीरीज में आते रहेंगे। तो दोस्तों I hope कि ये सभी क्वेश्चंस आपको अच्छे से समझ में आते होंगे। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए। एंड दोस्तों जो भी कमियां होती होंगी उसे भी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। एंड जिस भी टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए होगा उस टॉपिक को मुझे बताइएगा, मैं उसको पूरा करने की पूरी कोशिश करूंगी। एंड दोस्तों डेली बेसिस पे क्वेश्चन सीरीज आते रहेंगे, आप डेली बेसिस पे क्वेश्चन सीरीज को ज़रूर देखिएगा। एंड दोस्तों अपनी तैयारी को बेहतर बनाते रहिएगा, क्योंकि एक दिन में सफलता नहीं मिलती है दोस्तों। इसके लिए रेगुलर बेसिस पे आपको प्रैक्टिस करना पड़ता है, क्योंकि प्रैक्टिस ही आपको सफलता दिला सकती है।
दोस्तों, यदि आप चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूंगी उसको नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट सीरीज में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।